नमस्कार दोस्तों, RPSC Only YouTube channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत। दोस्तों, आज हम एक अलग इश्यू के बारे में डिस्कस करेंगे और ये है OBC और Ex-serviceman का इश्यू है। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि राजस्थान में जो OBC कैटेगरी है उनको सर्विस में 21% का आरक्षण प्राप्त है और जो Ex-serviceman है उनको 12.5% का जो आरक्षण मिलता है राजस्थान की भर्तियों में। लेकिन दोस्तों, अब हुआ क्या है कि जो Ex-serviceman होते हैं वो अधिकतर OBC कैटेगरी से आते हैं और अभी जो राजस्थान पुलिस कांस्टेबल का रिजल्ट आया उसमें क्या कर दिया गया है, जो Ex-serviceman को है उनको जो 12.5% आरक्षण दिया गया है वो OBC में से ही दे दिया गया, क्योंकि अधि-, क्योंकि अधिकांश अभ्यर्थी जो Ex-serviceman होते हैं वो OBC के ही कैटेगरी के होते हैं। तो मतलब जो अध-, अधिकांश Ex-serviceman ने जो सीटें प्राप्त की वो OBC से कैटेगरी से प्राप्त की। तो इससे क्या हो गया कि ओ-, OBC का जो एग्जैक्ट, मतलब जो एग्जैक्ट नहीं, जो कह सकते हैं नेट आरक्षण है वो 8.5% के करीब ही रह गया। तो इससे काफ़ी कम OBC कैंडिडेट सेलेक्ट हुए जो Ex-serviceman नहीं थे। इवन कई जिलों में ऐसी सिचुएशन बनी कि 10 अगर OBC की सीटें थी वहाँ से, उसमें से 9 Ex-serviceman सेलेक्ट हो गए। यानी जो ऐसा OBC कैंडिडेट जो Ex-serviceman नहीं है उसे भी एक जना सेलेक्ट हुआ। तो इसे OBC, अ, जो अभ्यर्थी उनकी संख्या काफ़ी कम रही, अ, सेलेक्टेड कैंडिडेट में इस बार। तो ये जो सिचुएशन है अगर ऐसे ही रहता तो और भर्तियों में भी सिचुएशन आ सकती है। कल को एसआई में, वन रक्षक में, आरएस में जो OBC कैंडिडेट उनको ये चीज़ें फेस करनी पड़ सकती है। अब ये तो एक पक्ष हुआ इस, अ, जो पूरी सिचुएशन का। दूसरा जो तर्क दिया जाता है वो ये जाता है कि भाई अगर वो Ex-serviceman अगर OBC से हैं तो उनको OBC से दिया जाए, दिया जाएगा, ठीक है। तो अगर वो जनरल के होते तो जनरल से मिलते, एससी के होते तो एससी से मिलते, एसटी के होते एसटी से मिलता, ऐसा होता है। लेकिन ये कल को और कैटेगरी के साथ भी हो सकता है, उसका वापस जो काउंटर तक दिया जाता है। तो इस पूरे इश्यू पे आपका क्या सोचना है, अ, क्या ये सही है या किसी वर्ग के, अ, किसी कैटेगरी के या स-, सभी कैटेगरी के खिलाफ है? तो, अ, उस पर भी आप अपना व्यू रखिएगा। हमने एक थोड़ा सा इश्यू था अभी, अ, जो है आपके भविष्य से भी जुड़ा हुआ है, तो हमने इस पर डिस्कस किया। इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को सुनने के लिए, देखने के लिए सभी दोस्तों का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।